When life gives you lemons, make lemonade, अर्थार्थ, मतलब literal translation है, अगर जिन्दिगी में आपको नीमबू मिलते हैं तो निचोड़िये और शिकन जी पीजे उसकी और प्रभू के गुण गाईए। लेकिन कभी इसके अंदर कहना चाहरा है कि जिन्दिगी के अंदर आप कहीं पर भी फसे हैं या जो भी साधन आपके पास, चाही छोटा या बड़ा, उसको maximum यूज़ करिए ताके आपकी life successful हो। मतलब कोई भी चीज से, चोड़ी सी चीज से आप कोई बढ़िया चीज बना सकते हैं। मिसाल के तौर पे, simple सा आलू। अब इस आलू से, आज हम बनाएंगे भर्वा दम आलू। which is going to be a superb recipe, very tasty, simple है, क्योंकि मैं हूँ, आपको बताने के लिए step by step, थोड़ा सा लेंदी है, लेकिन इसका जो reward है, is awesome। शुरू करते हैं भर्वा दम आलू। हमारी आज की जो ये recipe है, it's a restaurant style recipe. और इसके जो main components है न, उसके अंदर है आलू, obviously, उसे हमें scoop out करना है, उसको हमें थोड़ा सा fry करना है, उसके बाद, उसके अंदर हम बनाएंगे उसकी stuffing, and at the same time, तीसरी चीज है उसकी gravy. थोड़ी सी हरी मिर्च, लसन, और अदरक, न, अदरक को थोड़ा सा roughly हम chop कर सकते हैं, there goes, एक तेज बता, भाम अच्छा न, इसका तेज बता, बिल्कुल भी तेज नहीं है, हर बार उबलता है, fry होता है, कैसे तेज हुआ यह, बचारा फज़ा था किचन में. अप्शनल है, cashews, अगर cashews नहीं है, तो आप almond का इस्तमाल कर सकते हैं, peanuts का इस्तमाल कर सकते हैं, khas-khas का भी इस्तमाल कर सकते हैं, basically nuts क्या करते हैं, जो gravy है उसके अदर एक लबाब, एक thickness देते हैं, और उसको थेकन करने का मतलब यह है, कि जो creaminess आएगी उसके texture में towards the end, वो बहुत ही बढ़िया लगते हैं, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च पावडर, थोड़ी सी खल्दी, now a dash of water, और इसमें अब जाएगा बले-बले मक्षन, gas on, So, यह gravy का समान शुरू हो गया, इसे पकाना है जब तक tomatoes and onions totally mash ही नहीं हो जाते, this will take some time, in the mean time, हम तयार करेंगे भर्वा आलू, अब भर्वा दम आलू बनाने के लिए, हमें इस्तमाल करने बड़े आलू, जितना बड़ा होगा, शेप देने में उतनी आसानी होगी, छोटे स अब से पहले, यह top and tail करना है, basically दोनों edges से इसे जरा सा काटना है, ऐसा करने से, you know, we get a little space, कि इसके अंदर हम लोग यूँ, पीलर को घुसा कर, इसको empty out करें, just put it straight and turn, इसे बाद आरे जब आपल खाते हैं, और देखे, पीलर आर पार नहीं होना चाहिए, यह हो गया, look, nice and even, अब यहां से uneven है, थिक है बाहर से, इसको यहां से हम ट्रिम करेंगे, ट्रिम करना बड़ा सान है, ध्यान से, इसको करने के लिए ना, take a sharp knife, क्योंकि शायद आप जानते हैं नहीं जानते हैं, कि maximum लोग के kitchen के अंदर, चाकू से जब हाथ कटते हैं, तो व blunt knife होता है, तो आप जादर जोर लगाते हैं, तो उंगली कटने के chances जादा हैं, क्योंकि चाकू slip होता है, जब धार होती है चाकू के अंदर, तो आराम से आप उसे इस्तमाल करते हैं, उंगली कम कटते हैं, okay that, completely hollow, done. अब आप बोल रहे होंगे भई, के इतनी वेस्टेज कर रहे हो, आप यह क्या कर रहे हैं, what is this, don't worry, यह कुछ वेस्टेज नहीं होगी, इस सारी की सारी ट्रिमिंग जाएगी पानी के अंदर, और इसे हम इस्तमाल करेंगे, आलू की stuffing करने में, एक सीटी आगे है, गैस को करेंगे हलका, और माच मिनट और इसे पकाना है, that's it, टुमेटो मैशी हो जाएगा, तब तक हमर अलू भी तयार, ब्रिलिंट, या अखरी आलू, तयार, look at this, beautiful, कमाटर गल गया है, प्यास गल गया है, कैशुनट, वो भी सॉफ्ट हो गया, अब इसे हमें totally ढंडा करना है, और उसके बाद इसे हम पीसेंगे, इसे ढंडा करने में थोड़ा समय लगे है, जब तक ये ढंडा होता है, चलिए, आलू को फ्राइ कर लेते हैं, उसकी stuffing बना लेते हैं, make sure के पानी को अच्छे से आप निकाल लें और दूर से डालें, क्योंकि इसके इंदर अभी बहुत साथ पानी है, गरम तेल है, चीटे हैंगे, medium hot oil के अंदर इससे हमें fry करना है, कैसे आराम से दिरे दिरे शुरू हो के क्या आग बबूला हो गया है, क्योंकि जब मैं ट्रेनी कर रहा था न, तो बैंक्विटिंग के अंदर कभी कबार बड़ी पार्टी के अंदर आज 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 भावा आलू, तो हाधत खराब हो जाते ते रही, क्योंकि 500 या 1000 आदमी की पार्टी के अंदर आप सोचे, आलू को पील करना, उस उसको फ्राय करना, उसकी ट्रिमिंग फ्राय करना, उसकी स्टफिंग बनाना उसे भरना, वोग तो लोग डरते थे, आज ट्रेनी के पास या काम आते थे, लेकिन जब आप घर पर बनाते हैं तो इस फान, विकरस चार पांच आलू से पुरा परिवार खा सकता है इसे कम्प्लीटली धंडा करना है, इसे समय लगेगा, इन दे मीन टाइम, हम ग्रेवी को पीस लेते हैं इसे मैं ग्राइंड करूँगा, मेरे बजाज आईवोरा मिक्सर ग्राइंडर में इसकी 800W की पारफुल मोटर कुछ भी ग्राइंड कर दे बड़ी आसानी से बजाज आईवोरा मिक्सर ग्राइंडर की बॉड़ी आती है एंटी बैक्टिरियल और इजी क्लीन कोटिंग के साथ करिए हमारी तयार इसे थोड़ा सा भूनना है और भूनेंगे बटर में थोड़ी सी हरी मिर्च, अगें ऑप्शनल, साथ ही इसके अंदर मैं डाल रहा हूं बारी कटी हुई अद्रक बटर इस बब्लिंग, इसमें अब हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी इसमें जाएगी हमारी एक करी लिएक करी को अब भूनना है दस से पंद्रम मिर्ट तक इसे पगाना है और करी तयार आज की मेरी जितनी कोगेंगे ना मैं कर रहा हूं मेरी इस ब्रांड न्यू बजाज ग्लास टॉप गास टूफ पर जिसका स्टर्डी स्क्वेर शेप पैन सपोर्ट आता है एसस फ्रेम के साथ जो दिखता है बहुत ही जादा एलिएंट अब ही चलते हैं आलू की स्टफिंग की तरफ सिंपल यह जो आलू की स्टफिंग थी ना सबसे पहले इस स्टफिंग को हम लेंगे एक प्लाटर में या परात में और यह जो स्टफिंग थोड़ा क्रिस्पी फ्लेवर बुनेवे आलू का फ्राइड आलू का रादर तो दी आइडिया इस नोट टो वेस्ट अनिगे ग्रेट पनीर साथ ही ऑप्शनल है ग्रेट चीज शिमला मिर्च बारी कटा धनिया बारी कटी हरी मिर्च थोड़ी सी अद्रक थोड़ा सा गरम मसाला और इसमें जाएगा नमक इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश अनार नाव जिस मिक्स इट और अगर आप चाहें तो इसके अंदर अल ग्रेवी इस लोट मोर कॉंपलेक्स तो यह एक अच्छी पेरिंग रहेगी अब स्टफिंग लेनी है और आलू में भरना है सिंपल, like I said, simple recipe, life is good जब यह recipe यह dish आप अपने घर पर बनाऊ ना, invite some people over यह तो हारो के समय आप जब ऐसी चीज़े बनाते हैं तो लोग खुश हो के जाते हैं याद रखते हैं अरे फलाने साल में उस टाइम पे उनके घर गे ते बहुत ही बढ़िया उनना आलू बनाये थे देखे जब आप इसकी stuffing करते हैं तो जोश जोश में ज़्यादा stuffing मत करना होगा क्या यहां से आलू क्योंकि आलू नर्म है फट जाएगा उससे भी गलती होगी तो कम ही stuffing करने हैं आलू तैयार हो गए हैं चलते हैं करी की तरफ इसमें जाएगी चीनी चीनी डालने से जो करी के अंदर फ्लेवर से वो भर कर आते हैं वेरी इंपोर्टन कसूरी मेथी का पावडर लेट दे फ्लेवर्स ब्लेंड गास ओफ करेंगे और उसके बाद इसमें जाएगी फ्रेश क्रीम क्रीम इस अगें ऑप्शनल और हमारी भर्वा दम आलू की करी तैयार है प्यूरिफर चलिए प्लेट करते हैं प्लेट करते हैं प्लेट करते हैं हमारा भर्वा दम आलू डान साथ ही मेरे और बचाज एलेक्ट्रिकल्स की तरफ से आपको दिपावली की हार्दिक शुपकामना है